Juthi KhaiThiKasam जो निभाई नहीं गाना Stree 2 फिल्म का हिस्सा है जो रिलीज हो चुकी है। यह गाना PawanSingh की आवाज में है और इसका म्यूजिक SachinJigar ने कंपोज किया है। गाने के बोल AmitabhBhattacharya ने लिखे हैं। यह फिल्म काफी इंतजार के बाद रिलीज हुई और पहली फिल्म स्त्री की तरह यह सीक्वल भी एक मिक्स है कॉमेडी और हॉरर का, जो ऑडियंस को एंटरटेन कर रहा है। इस गाने में Rajkummar Rao और Shraddha Kapoor को दिखाया गया है, जिन्होंने फिल्म के लीड रोल्स भी निभाए हैं। उनकी ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री और एक्टिंग ने गाने को और ज्यादा एंगेजिंग बनाया है। इस गाने का मूड थोड़ा प्लेफुल और मस्ती भरा है, जो फिल्म के ओवरऑल थीम के साथ मिलता जुलता है। अब बात करते हैं इस गाने के प्रोडक्शन चार्जेस की। एक सिंगर चार्जेस। PawanSingh जैसे पॉपुलर प्लेबैक सिंगर पाँच लाख रुपए से दस लाख रुपए के बीच चार्ज करते हैं, डिपेंडिंग ऑन प्रोजेक्ट और उसकी रिक्वायरमेंट। दो music composition charges. SachinJigar, जो Bollywood के मशहूर कंपोजर्स हैं, पंद्रह लाख रुपए से पच्चीस लाख रुपए तक चार्ज करते हैं। उनका काम हमेशा हाई क्वालिटी और क्रिएटिव होता है, जो गाने को एक नया रंग देता है। तीन लिरिक्स राइटिंग। AmitabhBhattacharya जैसे लिरिसिस्ट के लिए दो लाख रुपए से पाँच लाख रुपए तक का चार्ज होता है, क्योंकि उनका नाम और लिखने का अंदाज हर प्रोजेक्ट को एक यूनिक टच देता है। चार Music video प्रोडक्शन। जब एक्टर्स जैसे Rajkummar Rao और Shraddha Kapoor शामिल होते हैं तो वीडियो बनाने का खर्चा भी काफ़ी ज़्यादा होता है। एक हाई क्वालिटी वीडियो बनाने का टोटल कॉस्ट पचास लाख रुपए या उससे ज़्यादा हो सकता है, जिसमें locations, set design, post production और विजुअल इफेक्ट्स सब इंक्लूडेड होते हैं। Juthi KhaiThiKasam का म्यूजिक और वीडियो दोनों काफ़ी पॉपुलर हो रहे हैं और यह गाना फिल्म के रिलीज के बाद वायरल हो गया है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर इस गाने के ऊपर लोग वीडियोस बना रहे हैं, जिसे और भी ज्यादा रिकग्निशन मिल रही है। यह गाना फिल्म Stree 2 का एक जबरदस्त हिस्सा है और अपनी मस्ती भरी वाइब और कैची लिरिक्स की वजह से लोगों में पसंद किया जा रहा है। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।